तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो की शुरुआत मैं एक क्वेश्चन के साथ करने वाली हूँ। क्वेश्चन मैं आप सभी लोगों से पूछूंगी और आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। क्वेश्चन ये है कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन है? Who is the first education minister of India? India के पहले शिक्षा मंत्री का नाम आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। और अगर इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर दे दिए हैं तो फिर एक और क्वेश्चन मैं पूछना चाहती हूँ, इसका भी आंसर ज़रूर बता दीजिएगा कि जो भी भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे उनका कार्यकाल कितने दिनों तक था, यानी कि कब से कब तक वो शिक्षा मंत्री बने रहे, ठीक है ना। ये आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, ठीक है। और अगर आप लोगों को ये दोनों क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है तो पूरा कंप्लीट वीडियो देखिए, सब कुछ आप लोगों को पता चलेगा। बहुत ही नॉलेजेबल आज का ये वीडियो होने वाला है, बहुत कुछ मतलब नॉलेज तो ठूस ठूस कर भरा है आज के इस चैप्टर में जो हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर ग्यारह है, जिसका नाम आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है Gubar khatir se teen khutoot। तो ये ग्यारहवां चैप्टर आज के इस वीडियो में कंप्लीट होने वाला है। Gubar khatir se teen khutoot, नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि ये चैप्टर मज़ेदार नहीं है। Gubar khatir se teen khutoot ये कैसा चैप्टर है, काफ़ी बोरिंग चैप्टर लग रहा है, इंटरेस्टिंग नहीं होगा, आप लोग ऐसा ही सोच रहे होंगे, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए कि ये चैप्टर इंटरेस्टिंग नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है ना। बहुत सारे क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं और कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी और बहुत ही मज़ेदार अंदाज में हंसते खेलते हुए हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए कि Gubar khatir आखिर है क्या। Gubar khatir जो है ये एक खुतूत का मजमुआ है, यानी कि ख़त का किताब है। Gubar khatir क्या है? एक ख़त का किताब है, यानी कि लेटर का बुक, जिसमें टोटल कितने ख़त हैं तो चौबीस ख़त है, यानी कि चौबीस लेटर हैं, यानी कि चौबीस ख़त का ये एक किताब है जिसका नाम क्या रखा गया है, Gubar khatir। और इसी Gubar khatir में जो चौबीस खुतूत है उसी चौबीस खुतूत में से तीन खुतूत आप लोगों के 12th class के उर्दू के बुक में दे दिया गया है और उसी तीन खुतूत को आपको पढ़ना है, यानी कि तीन ख़त को पढ़ना है, ठीक है। इसी वजह से इस चैप्टर का नाम क्या रख दिया गया है, Gubar khatir se teen khutoot, यानी कि Gubar khatir इस ख़त के किताब से तीन खुतूत आप लोगों को पढ़ना है। और एक और बात यहाँ पर जान लीजिए, ये जो Gubar khatir ख़त का किताब है जिसमें टोटल चौबीस खुतूत हैं, इसको लिखा किसने है, यानी कि इस ख़त के किताब के राइटर कौन है, चौबीस के चौबीस खुतूत को किसने लिखा है, तो लिखने वाले हैं Maulana abul kalam azad। तो यहाँ से दो तरीक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि Gubar khatir में कुल कितने खुतूत हैं, तो ऑप्शन में दिया रहेगा चौबीस, धीरे से टिक कीजिएगा। और दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Gubar khatir के मुसन्निफ़ कौन है, यानी कि लिखने वाले कौन हैं, तो ऑप्शन में दिया रहेगा Maulana abul kalam azad, उसको भी जिस भी ऑप्शन में दिया रहेगा उसको धीरे से टिक करना है, ठीक है ना। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनता है। अब देखिए Maulana abul kalam azad ये जो चौबीस के चौबीस खुतूत लिखे रहते हैं, ये किला अहमदनगर की किला में रहकर, यानी कि जब ये उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था ना, तो उसी वक्त ये अहमदनगर की किला में बंद थे, ठीक है। तो उसी वक्त मतलब जेल में रहकर इनके पास कोई काम नहीं था, एकदम फ्री थे, तो वो ये खुतूत लिखा करते थे। तो अहमदनगर की किला में बैठकर ये ये 24 के 24 खुतूत लिखे थे। और किसके नाम लिखे थे? तो अपने दोस्त हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम लिखे थे। याद रखिएगा, इनके दोस्त का नाम क्या है? हबीबुर रहमान खां शेरवानी। तो ये जब जेल में बंद थे तो उस वक्त इनके पास समय ही समय था, तो अपने समय को गुजारने के लिए ये खतूत लिखा करते थे अपने दोस्त हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम। लेकिन जितने भी ये खतूत लिखा करते थे इनके दोस्त के पास नहीं पहुंच पाया, क्योंकि जेल का नियम था कि कैदी, कैद खाने के अंदर अगर कैदी है तो उसका कोई भी सामान बाहर नहीं जा सकता है। तो इसी वजह से ये जितना भी खतूत लिखा करते थे ना, यानी कि 24 के 24 खतूत लिखे, तो वो इनके दोस्त हबीबुर रहमान खां शेरवानी के पास नहीं पहुँच सका। लेकिन जब ये रिहा हुए, Maulana abul kalam azad जेल से जब आज़ाद हुए, तो इनका खतूत भी जो है ना वो आज़ाद हो गया, यानी कि 24 के 24 खतूत इनको मिल गया। तो Maulana abul kalam azad अपने किसी एक दोस्त को दे दिए और बोले कि ये ले जाकर हबीबुर रहमान खां शेरवानी को दे दो, क्योंकि मैं उसी के नाम ये ख़त लिखा था, तो उसको दे दो, वो पढ़ ले। तो उनके जो दोस्त हैं, यानी कि Maulana abul kalam azad के जो दोस्त थे, वो Maulana abul kalam azad से बोले कि जब आप इतने शिद्दत के साथ ये ख़त लिखे हैं, टोटल 24 खतूत है ये, तो फिर आप का दोस्त ही ये ख़त क्यों पढ़ेगा, पूरी दुनिया पढ़ेगी। तो उनके जो दोस्त है वो 24 खतूत का मजमुआ बना दिए, यानी कि किताब बना दिए और उसको प्रकाशित कर दिए। और इस तरीके से वो 24 खतूत का जो मजमुआ है यानी कि किताब, उसको सिर्फ हबीबुर रहमान खां शेरवानी ही नहीं पढ़े बल्कि पूरी दुनिया के लोग पढ़े और काफ़ी मशहूर भी हुआ, ठीक है ना। तो इस तरीके से Gubar khatir जो है ना ये एक किताब बन गया 24 खतूत का, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए ज़रा जान लेते हैं Maulana abul kalam azad के बारे में कुछ डिटेल्स जो कि आप लोगों के बुक में दिया गया है, क्योंकि जानना ज़रूरी है, क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछ दिया जाता है। और उसके बाद से जो तीन खतूत पढ़ना है, इस तीन खतूत में क्या क्या बात की है Maulana abul kalam azad अपने दोस्त हबीबुर रहमान खां शेरवानी से, वो सारा चीज़ मैं आप लोगों को एक एक करके बता दूंगी। तो सबसे पहले जानिए Maulana abul kalam azad के बारे में। इनका रियल नेम था मुहिउद्दीन अहमद। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि Maulana abul kalam azad का असल नाम क्या है। ऑप्शन में दिया रहता है मुहिउद्दीन अहमद, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको क्या करना है, धीरे से टिक करना है, ठीक है। तो मुहिउद्दीन अहमद इनका रियल नेम था और इनका तारीखी नाम था फ़िरोज़ वक्त। क्वेश्चन तो आज तक नहीं पूछा गया है कि Maulana abul kalam azad का तारीख़ी नाम क्या है, लेकिन हो सकता है कि आप लोगों के समय क्वेश्चन पूछ दें, तो याद रखिएगा इनका तारीख़ी नाम क्या है, फ़िरोज़ वक्त। और इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में मक्का मुकरमा में। इब्तदाई तालीम की बात करें तो इनकी शुरुआती शिक्षा यानी कि इब्तदाई तालीम जो है ना इनके वालिद मौलाना खैरुद्दीन से ही मिली थी, यानी कि जो भी शुरुआती शिक्षा ये ग्रहण किए थे, लिए थे, वो अपने पिताजी मौलाना खैरुद्दीन से ही लिए थे। और मौलाना खैरुद्दीन जो थे वो कलकत्ता में आ गए हमेशा रहने के लिए, मक्का मुकरमा से आप यूँ कह सकते हैं हिजरत करके ये कलकत्ता में आ गए और मुस्तकिल क़याम की खातिर यानी कि हमेशा रहने के लिए, और कलकत्ता में ही रहने लगे। ठीक है, Maulana abul kalam azad जो है ना वो इब्तिदाई तालीम अपने वालिद मौलाना खैरुद्दीन से लिए थे, मतलब हासिल किए थे, लेकिन फिर आगे की तालीम जो है ना अलग अलग मौलवी साहब से किए थे, जैसे कि मोहम्मद याकूब, नज़ीरुल हसन, सआदत हुसैन, ये तीनों मौल मौलवी साहब हैं जिससे Maulana abul kalam azad जो हैं वो तालीम हासिल किए थे। और उसके बाद से उन्नीस सौ तीन में महज़ पंद्रह बरस की उम्र में Maulana abul kalam azad एक रिसाला जिसका नाम था लिसानुल सिद्क उन्होंने जारी कर दिया, यानी कि पत्रिका लिसानुल सिद्क नाम का एक पत्रिका इन्होंने जारी कर दिया उन्नीस सौ तीन में, जब ये पंद्रह बरस के थे, महज़ पंद्रह साल के। और पंद्रह साल की उम्र में ये पढ़ाया भी करते थे, ट्यूशन बच्चों को पढ़ाया करते थे। सोचिए काफ़ी ये मेहनती थे बचपन से ही और पढ़ने में ज़्यादा दिलचस्पी रखा करते थे। उन्नीस सौ छः नहीं तो सात में इनकी शादी हो, हो गई थी, मतलब एग्जैक्ट साल नहीं बताया गया है कि उन्नीस सौ छः में ही या फिर उन्नीस सौ सात में ही, मतलब ये आप यूँ कह सकते हैं कि अंदाज़ा लगाकर बताया गया है कि उन्नीस सौ छः नहीं तो सात में Maulana abul kalam azad की शादी हुई थी। किन से? तो मोहतरमा जुलेखा बेगम से। याद रखना है, ये आप लोग के बुक में दिया गया है और क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि Maulana abul kalam azad की शादी किससे हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा मोहतरमा जुलेखा बेगम। ठीक है, तो मोहतरमा जुलेखा बेगम Maulana abul kalam azad की वाइफ थी, बेगम थी। और उन्नीस सौ आठ में जो है ना Maulana abul kalam azad मिस्र, तुर्की और इराक़ का सफ़र भी किए थे। और उन्नीस सौ बारह में इन्होंने एक अखबार अल हलाल जो है ना ये इन्होंने निकाला था, जारी किया था कलकत्ता से, यानी कि कलकत्ता से उन्नीस सौ बारह ईस्वी में मौलाना Maulana abul kalam azad ने अल हलाल नाम का अखबार जारी किया। और उसके बाद से क्या हुआ कि जब ये अखबार निकला, अल हलाल नाम का अखबार, तो इसको अंग्रेज़ों ने जंग आज़ादी का कारण मानकर बंद कर दिया, यानी कि इस पर बैन लगा दिया। मतलब कि अंग्रेज़ों को लग रहा था कि जो आज़ादी के लिए जंग हो रहे हैं ना वो अल हलाल नाम के इस अखबार के वजह से ही हो रहे हैं। तो जितने भी अंग्रेज़ थे वो जंग आज़ादी का कारण मानकर Maulana abul kalam azad का जो अखबार था अल हलाल, इसको बंद कर दिया, इसको बैन कर दिया गया। ठीक है, तो फिर उन्होंने Maulana abul kalam azad वो चुप नहीं बैठे, उन्होंने फिर एक और अखबार जारी किया जिसका नाम था अल बलाग, यानी कि अल हलाल के बदले में इन्होंने उन्नीस सौ पंद्रह नहीं तो सोलह ईस्वी में अल बलाग नाम का अखबार जारी किया। और इस अखबार को ना ही बंद किया गया बल्कि Maulana abul kalam azad को भी नज़रबंद कर दिया गया। जी हाँ, ये जो अखबार था अल अल बलाग, जो कि अल हलाल के बदले में Maulana abul kalam azad जारी किए थे, इसको भी बंद कर दिया गया और Maulana abul kalam azad भी लगभग चौवालीस महीने नज़रबंद रहे थे। अप्रैल उन्नीस सौ सोलह से लेकर जनवरी उन्नीस सौ बीस तक लगभग, यानी कि तकरीबन चौवालीस महीने ये रांची में नज़रबंद रहे। ठीक है, उसके बाद से जब ये बाहर निकले तो उन्नीस सौ बीस में ही अप्रैल उन्नीस सौ सोलह से लेकर जनवरी उन्नीस सौ बीस तक ये लगभग चौवालीस महीने रांची में नज़र नज़रबंद रहे और जब ये निकले तो उन्नीस सौ बीस में ही महात्मा गांधी के बुलावे पर ये कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शामिल हो गए। यानी कि महात्मा गांधी का बुलावा आया था और उस वक्त Maulana abul kalam azad कर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर लिए और उन्नीस सौ तेईस में महज पैंतीस बरस की उम्र में ये कांग्रेस के सदर बनाए गए। यानी कि पैंतीस साल की उम्र थी इनकी जब ये कांग्रेस के सदर यानी कि प्रेसिडेंट बने थे और सबसे कम उम्र के ये सदर बने थे, मतलब ये सबसे कम उम्र इन्हीं का था जब ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट यानी कि सदर बने थे। याद रखिएगा उन्नीस सौ तेईस में ये बने थे, सबसे कम उम्र था इनका, ठीक है। उसके बाद से उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक ये कांग्रेस के सदर बने रहे और उसी दौरान भारत छोड़ो तहरीक और कैबिनेट मिशन का भी वाक़या पेश आया था। याद रखिएगा, यहाँ पर एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि उन्नीस सौ तेईस में महज पंद्रह साल की उम्र में वो कांग्रेस के सदर बनाए गए यानी कि प्रेसिडेंट बनाए गए, सबसे कम उम्र में, ठीक है। उसके बाद से उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक ये कांग्रेस के सदर बने रहे थे, प्रेसिडेंट बने रहे थे। और उसी वक्त क्या हुआ था, उसी दौरान भारत छोड़ो तहरीक हुआ था यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, ठीक है, और कैबिनेट मिशन का वाक़या पेश आया था। और फिर हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम भी बनाए गए थे। Maulana abul kalam azad जो थे हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम यानी कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री, first education minister of India कौन है? जी हाँ, Maulana abul kalam azad. I hope आप लोगों को आंसर मिल गया होगा कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन है, तो वो है Maulana abul kalam azad. याद रखिएगा, हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम बनाए गए थे Maulana abul kalam azad. और कब से कब तक, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ अंठावन तक, जब तक इनकी मौत नहीं हुई। बाईस फरवरी उन्नीस सौ अंठावन को Maulana abul kalam azad की मौत हो गई थी, इनका इंतकाल हो गया था। तो जब तक इनकी मौत नहीं हुई तब तक ये वज़ीर तालीम थे यानी कि शिक्षा मंत्री बने रहे, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ अंठावन तक ये शिक्षा मंत्री बने रहे, यानी कि इनका कार्यकाल कितने <laughs> समय का था, यानी कि कब से कब तक ये बने रहे शिक्षा मंत्री, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ अंठावन तक, ठीक है। तो I hope आप लोगों को इतना जो भी मैं आप लोगों को बताई वो समझ में आ गया होगा। अब लास्ट में इनकी कुछ किताबों का नाम दे दिया गया है, जैसे कि तज़किरा, तर्जुमानुल कुरान जो कि तीन जिल्दों में ये शाये हुआ था, इंडिया वंस फ्रीडम और Gubar khatir, ये सभी जो है ना Maulana abul kalam azad की लिखी हुई किताबें हैं। तो सारा डिटेल्स यहाँ पर फाइनली Maulana abul kalam azad के बारे में कंप्लीट होता है। अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो तीन ख़त पढ़ना है, आप लोगों के जो बुक में दिया गया है तीन ख़त, उसको मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि वो तीनों ख़त में आखिर Maulana abul kalam azad अपने दोस्त से क्या-क्या बातें की हैं, आखिर ख़त में क्या लिखे हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहले ख़त की, यानी कि पहला ख़त जो आप लोगों के बुक में दिया गया है उसमें Maulana abul kalam azad अपने दोस्त से बात करते हुए, यानी कि अपने दोस्त को ख़त लिखते हुए अपने बारे में बताते हैं कि वही चार बजे, चार बज रहे हैं और हमारे सामने चाय का कप रखा हुआ है। यानी कि पहले ख़त में जो है ना Maulana abul abul kalam azad अपने हालात और ज़िंदगी के बारे में, अपने बारे में बताए हैं अपने दोस्त हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी को, जिसको वो सदीक़ मुकर्रम भी कहते हैं, ठीक है। तो अपनी हालात और ज़िंदगी के बारे में बता रहे हैं कि उनकी मतलब जेल में कैसे ज़िंदगी कट रही है, ठीक है। वही चाय रखा हुआ है, जिस तरह बता रहे हैं Maulana abul kalam azad अपने दोस्त को कि जिस तरह बांसुरी अंदर से खाली होती है लेकिन फरियादों से भरी हुई होती है, उसी तरीके से मैं भी अंदर से खाली हो चुका हूँ लेकिन हमारे अंदर भी फरियाद है, ठीक है ना। तो वही मतलब, और उसके बाद से ये भी बता रहे हैं कि हमारे शरीर के अंदर बीमारी भी हो चुकी है, ठीक है, बहुत कुछ मैं कहना चाहता हूँ लेकिन कह नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद से थोड़ी अपनी बचपन के बारे में बात की है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि अपने हालात और ज़िंदगी के बारे में बताए हैं अपने दोस्त को, तो अपने बचपन के बारे में बता रहे हैं कि जब मैं छोटा बच्चा था तो उस वक्त सभी बच्चे खेलने कूदने पर ध्यान दिया करते थे, लेकिन मैं बिल्कुल अलग हटके था। मैं किताब ले लिया करता था और किसी कोने में बैठ जाया करता था और पढ़ा करता था। यानी कि शुरुआत से ही मुझको पढ़ाई लिखाई में बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी थी, ठीक है। तो ये सब कुछ बता रहे हैं, यहाँ तक कि पहले ख़त में अपने दोस्त को ये भी बताए हैं कि जेल जिसमें वो रह रहे हैं वो कितने एकड़ में फैला हुआ है, ठीक है। मतलब ये अपनी हालात और ज़िंदगी और जिस जेल में रह रहे हैं वहाँ के बारे में बताए हैं, ठीक है। तो ये हो गया पहला ख़त कंप्लीट। बस आप, आप लोग को ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है वो राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से पूछा जाता है। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ है कि ये जो चैप्टर है ना इससे क्वेश्चन पूछ दिया गया हो। मतलब दो तीन क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि मैं आप लोगों को अभी बताऊंगी कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन ज़्यादातर Maulana abul kalam azad यानी कि मुसन्निफ़ से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहला ख़त के बारे में तो मैं आप लोगों को बता दी कि पहले ख़त में क्या क्या बताए हैं, क्या क्या बात किए हैं Maulana abul kalam azad अपने दोस्त से, ठीक है, मतलब कि वो अपनी हालात और ज़िंदगी बताए हैं। उसके बाद से दूसरे ख़त की अगर बात करें तो दूसरे ख़त में Maulana abul kalam azad चाय के बारे में बात किए हैं। वो बता रहे हैं कि हमारा जो फेवरेट चाय है यानी कि जो पसंदीदा चाय है वो वाइट जास्मिन यानी कि चीन की चाय है। चीन की चाय जिसका नाम है वाइट जास्मिन, जिसको उर्दू में कहा जाता है यास्मीन सफ़ेद और ठेठ उर्दू में कहा जाता है गोरी चंबेली। याद रखिएगा, यही है Maulana abul kalam azad का फेवरेट चाय यानी कि पसंदीदा चाय। और क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आप लोगों के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Maulana abul kalam azad कौन सी चाय पीते थे या फिर Maulana abul kalam azad का पसंदीदा चाय कौन सा है। ऑप्शन में दिया रहेगा वाइट जास्मिन, नहीं तो गोरी चंबेली दिया रहेगा, नहीं तो यास्मीन सफ़ेद दिया रहेगा। जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको क्या करना है, जी हाँ, धीरे से टिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। वही आगे बताए हैं Maulana abul kalam azad कि असल मतलब चाय की असल पैदावार चीन में है, यानी कि Maulana abul kalam azad का मानना है कि चाय पीने की शुरुआत जो है ना चीन से हुई थी। चीन में सबसे पहले चाय के पौधे लगाए गए थे और वहाँ के लोग चाय पिया करते थे। लेकिन जब भारत में अंग्रेज़ आए तो अंग्रेज़ जो है ना चीन से चाय के पौधों को उठाकर लाकर भारत में लगा दिए, ठीक है। और इस तरीके से भारत में भी चाय के पौधे जो है ना वो भी मतलब पौधे के पैदावार होने लगे, यानी कि चाय के पैदावार होने लगे, ठीक है। लेकिन उस तरह के गुण वाले पौधे नहीं हुए जिस तरह के चीन में हुआ करते थे, यानी कि जो असल पैदावार है वो चीन है, यानी कि चाय की जो असल पैदावार है वो चीन है, यानी कि असल मायने में जो चाय के पौधे होते हैं वो चीन में होते हैं। उस तरह की गुणवत्ता वाले पौधे जो है ना भारत में नहीं हो पाए, ठीक है। यहाँ तक कि श्रीलंका में भी लेकर चले गए अंग्रेज़, वहाँ पर भी चाय के पौधे को लगाया गया, लेकिन उस तरह की गुणवत्ता वाले पौधे नहीं हुए जो कि जिस तरीके से चीन में हुआ करते थे। और फिर अंग्रेज़ क्या किए, चाय का मतलब होता है क्या कि उसमें पानी हो और चाय पत्ती हो बस, और चीनी भी डालो तो सिर्फ नाम लायक, यानी कि सिर्फ कहने के लिए कि हाँ चीनी डाला गया है, मतलब एकदम ना मात्रा बराबर चीनी डालना है। लेकिन यहाँ पर अंग्रेज़ क्या किए, धीरे धीरे चीनी की मकदार बढ़ा दी, यानी कि धीरे धीरे चीनी की मात्रा बढ़ा दी। उसके बाद से दूध भी डालने लगे, चाय पत्ती तो डालते ही थे, दूध धीरे धीरे डालने लगे, चीनी डालने लगे, उसके बाद से लौंग इलायची अदरक डालकर चाय को सयाल हलवा बना दिए, ठीक है ना। तो वही Maulana abul kalam azad भारत की चाय को सयाल हलवा कहते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि Maulana abul kalam azad भारत की चाय यानी कि इंडिया की चाय को क्या कहते हैं, सयाल हलवा, क्योंकि यहाँ पर चाय को सयाल हलवा बना दिया जाता है। चाय में पानी तो डाला ही जाता है, चाय पत्ती तो डाला ही जाता है, लेकिन उसमें चीनी भी डाल देते हैं लोग, उसके बाद से दूध भी डाल दिया जाता है, लौंग इलायची अदरक डालकर एकदम सयाल हलवा बना दिया जाता है। जबकि चाय का सिंपल सा मतलब होता है कि जिसमें पानी हो और चाय पत्ती हो, उसके अलावा और कुछ ना हो। अगर चीनी भी डाला जाए तो सिर्फ नाम लायक, ना मात्रा बराबर चीनी डाला जाए, ठीक है ना। तो ये दूसरे ख़त में चाय के बारे में बात की है। अब बात कर लेते हैं तीसरे ख़त की। तो तीसरे ख़त में जो है ना Maulana abul kalam azad अपने दोस्त को अपनी बीवी के बारे में बताए हैं कि उनकी जो बीवी दी बीवी जो है वो बहुत ही ज़्यादा नेक दिल साफ़गो है, यानी कि जो मोहतरमा जुलेखा बेगम है उन्हीं के बारे में Maulana abul kalam azad बताए हैं कि हमारी बीवी हमारे बहुत ज़्यादा साथ देने वाली हैं। जब मैं रात को देर तक लिखा करता था तो वो हमारे साथ बैठ, वो भी हमारे साथ बैठकर और हमको हाथ पंखा जो होता है ना, हाथ पंखा डुलाया करती थी। और जब मैं कहता था कि आप सो जाइए, आप क्यों इतना परेशान हो रही हैं, तो वो कहती थी कि नहीं आप लिखिए ना, आप लिखिए, आप अपना काम कीजिए, मैं भी आपके साथ जग रही हूँ, ठीक है। तो साथ देने वाली थी, हम सफ़र बहुत ही अच्छी मिली थी Maulana abul kalam azad को, ठीक है। और यहाँ तक कि ये अपने मतलब इनकी जो बीवी थी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती थी कि Maulana abul kalam azad को किसी भी तरीके से कोई तकलीफ़ ना पहुंचाए, ठीक है ना। यहाँ तक कि इनका तबीयत भी ख़राब होता था तो Maulana abul kalam azad को नहीं बताती थी, ये कहती थी कि नहीं नहीं मैं ठीक हूँ, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से थी, बहुत ज़्यादा साथ देने वाली थी, नेक दिल थी, साफगो थी, ठीक है।
और अब Maulana abul kalam azad से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाली थी, ठीक है। उसके बाद से यहाँ तक कि मोहतरमा जुलेखा बेगम का जब इंतकाल हुआ था तो Maulana abul kalam azad के पास ऐसा मौका था कि वो जेल में पत्र लिखकर और अपनी वाइफ यानी कि अपनी बीवी के जनाजे में चले जाएं, लेकिन वो इस मौके को गंवा दिए, क्योंकि इनका मानना था कि जब मुझे जनाजे में जाना है तो मुझे जेल में जो पत्र लिखना पड़ेगा वहाँ पर रिस्पेक्ट से अंग्रेज़ों का नाम लेना पड़ेगा कि महोदय सविनय निवेदन है कि और आपसे गुजारिश है कि हमें जाने की अनुमति दे, ठीक है। तो Maulana abul kalam azad जो है वो अंग्रेज़ों को इतना रिस्पेक्ट नहीं देना चाहते थे, इसी वजह से ना वो पत्र लिखे, मतलब कि वो फॉर्मेलिटी जो निभानी होती है जेल में बाहर निकलने की, ना वो फॉर्मेलिटी पूरा की और ना ही वो अपनी बीवी के जनाजे में गए, ठीक है ना। तो ये सारी बात थी। उसके अलावा लास्ट में बात किए हैं, तीसरे ख़त में ही बात किए हैं, बताए हैं अपने दोस्त को कि इस जेल में एक ऐसी कब्र है ना जिसे मैं नहीं जानता कि वो किसकी कब्र है, लेकिन जब उसे देखता हूँ ना तो अपनापन सा महसूस होता है, ऐसा लगता है कि वो कोई अपना है जो उस कब्र में दफन हुआ है, ठीक है ना, और एक अपनापन सा महसूस होता है। और इसी वजह से मैं दिन में दो तीन बार उस कब्र को देखता हूँ, जब भी जाता हूँ उस कब्र पर नज़र पड़ती है। अब तो हर रोज़ देखने की आदत हो गई है, अब मैं उस कब्र को नहीं देखता हूँ तो बेचैनी सी होती है, शांति संतुष्टि नहीं मिलता है, ठीक है। तो वो उस कब्र को देखने की आदत सी हो गई है। तो ये तीसरे ख़त में लास्ट में बताए हैं अपने दोस्त हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी को। और फाइनली यहाँ पर ये ख़त का दी एंड हो जाता है। तीनों ख़त के बारे में मैं आप लोगों को बता दी कि तीनों ख़त में क्या-क्या बातें किए हैं अपने दोस्त से। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और फाइनली यहाँ पर चैप्टर नंबर 11 कंप्लीट होता है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और यहाँ तक इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड कर दिया जाता है। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पर इसका पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट डाल दिया जाता है, तो वहाँ से जुड़कर भी आप लोग ले सकते हैं। नहीं तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा और आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो बनता है, वीडियो को फटाफट लाइक करें और कमेंट में लिखकर बताएं कि आप लोगों को ये चैप्टर कैसा लगा, ठीक है ना, अच्छा लगा कि नहीं, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिख कर आप लोगों को बताना है। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell notification bell on कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।